हाय गर्ल्स, कैसे हो सब? मैं सीमा शर्मा आप लोगों का अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। और ये जो साड़ी आप अगर आपको अच्छी लगती है तो आप Joshindia.com से ले सकते हैं। इसका जो बाय लिंक है मैं ज़रूर आपको दूंगी और इस साड़ी की ड्रैपिंग भी आपके साथ मैं शेयर करूंगी, बट इस वीडियो में मैं आपको चूड़ी की मैचिंग करना बताऊंगी। और इस साड़ी का जो पैटर्न है आप देख सकते हैं रेड एंड गोल्ड है और इसमें आप देख सकते हैं रेड की पतली पतली स्ट्रिप्स जा रही हैं एंड गोल्डन की थोड़ी चौड़ी है। तो इसके हिसाब से मैं आज आपको चूड़ी की मैचिंग करना बताऊंगी कि ऐसी जो साड़ियाँ होती हैं उस उनके साथ अपनी चूड़ी की मैचिंग कर सकते हैं। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, इससे पहले भी मैंने वीडियो डाली है चूड़ी मैचिंग की, आप उसे भी देख सकते हैं, मैं उसका लिंक। ये देखिए इसका पल्लू है, इस तरीके का वर्क है, इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लगता है। और ये बनारसी सिल्क साड़ी है और इसकी ड्रैपिंग भी काफ़ी अच्छी आई थी, आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। एंड इसकी हम चूड़ी की मैचिंग देख लेते हैं किस तरीके से आपको करना है। अब मैं साड़ी को यहीं पर साइड में रख देती हूँ जिससे आपको समझ में आएगा। और इस तरीके की आपके पास गोल्डन, मैंने पहले भी आपको बताया है कि इस तरीके के जो कड़े होते हैं आप मार्केट से लेके रख लें, क्योंकि ये जो कड़े होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं इस तरीके के और काफ़ी अच्छा साड़ी में लुक देते हैं। आपकी चूड़ी Bangles जो भी आप मैचिंग करते हो उनमें काफ़ी अच्छे से ये लुक देते हैं। और इस साड़ी के साथ मैं जो ब्लाउज वेयर करने वाली हूँ ये देख सकते हैं आप, ब्लू कलर का है और इसमें गोल्डन वर्क है। आपको साइड में मैं पिक्चर लगा दूंगी, आपको समझ में आ जाएगा। इस तरीके का मेरा ब्लाउज है और इसके साथ ये रेड एंड गोल्डन कलर की साड़ी पहनने वाली हूँ। और इसका ब्लाउज अभी स्टिच नहीं किया, रेड कलर का है, बट मैं इसके साथ ये आ, मैंने मैचिंग की है। और इनके साथ मैं चूड़ियों का मैचिंग कैसे करती हूँ, यहाँ पर देखिए इतनी सारी मेरे पास चूड़ियाँ हैं इस तरीके की हैं। अब इसमें से मुझे मैचिंग करनी है, किस तरीके के इसका सेट बनाना है साड़ी का। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप इस तरीके के जो ब्लाउज़ पहनते हैं कंट्रास्ट में पहनते हैं तो भी आप मैचिंग कैसे कर सकते हैं, एंड अगर सेम कलर भी पहनते हैं तो आप कैसे मैचिंग कर सकते हैं। ये सिर्फ रेड कलर के मैं कड़े लेने वाली हूँ और इनके साथ मैं इनका मैचिंग करूँगी किस तरीके से आपको इनका सेट बनाना है। तो ये जो आपके पास ये पतली पतली इसमें आती हैं गोल्डन कलर की, इस तरीके से ये भी यूज़ हो जाती हैं और काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो हम इक्वल हम ले लेते हैं। साइज़ के जो कड़े हैं वो मेरे पास I think मतलब आठ हैं, तो मैं चार इसमें और चार कड़े मैं दूसरे सेट में यूज़ करूँगी, दूसरी हाथ के इसमें सेट करूँगी। एंड इस तरीके का ये कुछ इस तरीके का ये बन जाता है। और इसके बाद जो इसके आगे पीछे जो कड़े होते हैं उनको मैं पीछे ना लगा के आगे की तरफ इस तरीके से, साड़ी में मैंने गोल्डन कलर को हाईलाइट किया है, रेड कलर को हाईलाइट नहीं किया है, इसीलिए मैं बीच में गोल्डन कलर ले रही हूँ। यहाँ देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा था, ये मैचिंग बहुत ही बहुत लोगों को पसंद आई है, इसीलिए मेरे पास रिक्वेस्ट भी आई थी। आप कोई भी साड़ी पहनते हैं जिस कलर को हाईलाइट करना होता है उसको आप बीच में रखें इस तरीके से।
तो आप देख सकते हैं ये सिंगल भी कितना अच्छा लग रहा है, बट इसमें मुझे रेड कलर, रेड कलर का भी टचअप देना है। तो इसमें मैं कैसे करूँगी, इस तरीके की रेड कलर के आपके पास कोई भी कड़े हों आप ले सकते हो। इस तरीके से आप बैक में आगे पीछे ऐसे दो कड़े लगा सकते हो। इस तरीके से आप चाहें तो इतना भी पहन सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरी स्लीव्स यहाँ तक आ रही हैं। तो ये चूड़ी का चूड़ी का जो सेट है मैं ज़्यादा चौड़ा नहीं करूँगी, ज़्यादा लंबा नहीं करने वाली हूँ। ये मेरी स्लीव्स यहाँ तक हैं तो मैं इतनी चूड़ियाँ तो पहनूंगी ही। इतनी चूड़ियाँ मेरे हाथ में काफ़ी अच्छे आएंगी। बट मैंने क्या किया था, ये ये भी कड़ा बीच में ऐड किया था, इसमें मोतियाँ थी, गोल्डन कलर की मोतियाँ हैं, तो इसको भी मैं ऐड कर सकती हूँ इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं आप सेट कितना अच्छा मेरा बन के तैयार हो गया है। एंड अगर आप चाहें तो जैसे मैंने ये नीला रंग का ब्लाउज़ पहना है और इसकी मैचिंग चूड़ियाँ मैंने ऐड नहीं की है, मैंने इसमें गोल्डन और रेड कलर को हाईलाइट किया है। बट आप चाहें तो ब्लू कलर के अगर आपके पास कड़े हैं तो उनको भी ऐड कर सकते हो। इस तरीके के अगर आपके पास ब्लू कलर के कड़े होते हैं तो इनको भी आप किस तरीके से ऐड कर सकते हो, या तो आप इस तरीके से जहाँ पर मैंने रेड कलर ऐड किया था इस तरीके से कर सकते हो। इस तरीके से इस इस तरीके से आप ये बीच वाला रेड हटाकर इसमें ब्लू कलर इस तरीके से ऐड कर सकते हो। तो ये एक सेट आपका भी तैयार हो गया है। इस तरीके का भी सेट आप बना सकते हो। या तो आपको मैंने जैसा कहा कि रेड एंड गोल्डन कलर को हाईलाइट करना है, तो मैंने रेड एंड गोल्डन ज़्यादा इसमें मैंने गोल्डन कलर को हाईलाइट किया था क्योंकि ये ब्राइडल साड़ी मैंने वेयर की है, इसीलिए मैंने रेड एंड गोल्डन कलर को हाईलाइट किया था। आप चाहें तो इस तरीके से भी सेट तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो इस ब्लू कलर को आप यहाँ पर बीच में भी इस तरीके से लगा सकते हैं। बट इसमें क्या होगा कि आपका गोल्डन कलर जो है वो डिवाइड हो जाता है और गोल्डन कलर ज़्यादा हाईलाइट नहीं होगा। अच्छा लगा मैंने तीन सेट आपको बना के दिखाए, आप इस तरीके से भी बना सकते हो, इस तरीके से। तो इस तरीके से रेड एंड गोल्डन हाईलाइट ज़्यादा हो रहा है। अभी मैंने जो वीडियो में पहना है इस तरीके से, इस तरीके का, तो ये ब्राइडल मैंने साड़ी पहनी थी इसीलिए मैंने इस तरीके का सेट बनाया है। इसमें ब्लू कलर ऐड नहीं किया है, आप कर सकते हैं। और अभी हाथ में पहन के दिखाती हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। आप देख सकते हैं इस तरीके का ये सेट बन के तैयार हो गया है। आपके हाथ में ऐसा सेट लगता है बनने के बाद, और ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। गोल्डन मैंने ज्वेलरी डाली हुई थी, तो ये ब्राइडल सेट के हिसाब से बहुत ही अच्छा है। और ये जो कड़े हैं मार्केट में काफ़ी इजीली मिल जाते।
के साथ हैं आप
अगर और भी आप चूड़ी की मैचिंग देखना चाहते हैं और मैं किस तरीके से अपनी चूड़ियों को एडजस्ट करती हूँ, बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं।
नीचे कमेंट रखती हूँ।
अब मिलते हैं नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.